नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं Acharya ashish semwal आपके चैनल Astro kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं मार्च महीने का राशिफल कन्या राशि वालों का कैसा रहेगा। कन्या राशि वालों का पूरा महीना मार्च का स्वास्थ्य की दृष्टि से, रोजगार की दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से, धन की दृष्टि से, उन्नति की दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से, स्वास्थ्य संबंधित, दाम्पत्य जीवन संबंधी, रोजगार व्यापार उन्नति संबंधी और स्वास्थ्य संबंधी, रोग संबंधी, कर्जे संबंधी, विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा, संतान संबंधी कैसा, भूमि भवन वाहन, कुटुंब परिवार, माता पिता, बड़े भाई छोटे भाई, यात्रा संबंधी और विदेश में जो लोग रह रहे कन्या राशि के, उनका कैसा रहेगा मार्च का महीना। प्रिय दर्शक, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। जो राशिफल मैं बता जा रहा हूँ ये चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि अभी जन्म पत्रिका जन्म कुंडली में जो आपकी राशि बनती है उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी जन्म पत्रिका जन्म कुंडली की राशि पता नहीं है तो इस राशिफल को आप अपने नाम राशि पर भी घटित कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, कन्या राशि वालों के लिए जो मैंने जो राशिफल मार्च का तैयार किया है वो गोचर के आधार पर किया है और गोचर में मार्च के महीने में चार ग्रह गोचर कर रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं। पहले ग्रह हैं शुक्र ग्रह, जो 11 मार्च तक मीन राशि में रहेंगे और 12 मार्च को वो मेष राशि में गोचर करेंगे। 12 मार्च तक मंगल ग्रह वृषभ राशि में रहेंगे। आपके सामने जो चार्ट है जहाँ दो अंक लिखा हुआ है वहाँ रहेंगे। उसके बाद वो तीन अंक में चले जाएंगे मंगल ग्रह तेरह मार्च से, और चौदह मार्च तक जहाँ पर ग्यारह अंक लिखा वहाँ सूर्य है, वहाँ सूर्य पंद्रह मार्च को जहाँ बारह अंक है वहाँ गोचर करेंगे। पंद्रह मार्च को सूर्य का गोचर है मीन राशि में, और पंद्रह मार्च तक बुध ग्रह भी कुंभ राशि में गोचर करेंगे और सोलह मार्च को बुध ग्रह भी कन्या में गोचर करेंगे। अन्य ग्रह जैसे शनि ग्रह है, काफ़ी लंबे समय से आपके दो तीन महीने से वो कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, जहाँ ग्यारह अंक लिखा हुआ है, आपके छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। और जहाँ बारह अंक लिखा देव गुरु बृहस्पति सप्तम भाव है आपका, वो वहाँ पर देव गुरु बृहस्पति का गोचर है। जहाँ एक अंक लिखा हुआ है वहाँ राहु का गोचर है। जहाँ सात अंक लिखा वहाँ केतु का गोचर है। और जहाँ तीन अंक लिखा हुआ वहाँ महीने के प्रारंभ में चंद्रमा वहाँ गोचर कर रहे हैं। इस गोचर के अकॉर्डिंग मैंने आपका राशिफल तैयार किया है। बड़ी बड़ी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ।
विघ्न बाधाओं के बाद धन प्राप्ति के साधन बनेंगे। आपको बड़ी मुसीबत आएगी धन प्राप्ति में करने में, आर्थिक दिक्कतें आएंगी, लेकिन तब भी विघ्न बाधा आने के बाद भी आपके परिश्रम के द्वारा, आपकी मेहनत के द्वारा, आपके लगाव के कारण धन प्राप्ति के अवसर बनेंगे। अत्यधिक खर्च बढ़ेगा, आप अनावश्यक खर्च आप कर सकते हैं। पराक्रम, पुरुषार्थ, बिल पावर में आपकी वृद्धि होती हुई मार्च महीने में दिख रही है। व्यर्थ की भागदौड़ रहेगी, मतलब आप यात्राएं बहुत ज़्यादा करेंगे। व्यवसाय रोजगार संबंध में चिंता रहेगी मार्च के महीने में, लेकिन आधे मार्च के बाद जब सूर्य का गोचर हो जाएगा और बुध का गोचर हो जाएगा, शुक्र का गोचर हो जाएगा, तो स्थिति काफ़ी सुधरेंगी आपके लिए। धीरे धीरे आपका व्यापार रोजगार उन्नति की ओर बढ़ेगा, लेकिन पहले शुरू महीने के शुरुआत में आपको थोड़ा दिक्कतें रहेंगी। और अपने योजनाओं को किसी को नहीं बताना। आपने कन्या राशि वालों, जब तक आपके कार्य संपन्न नहीं होते हैं, निर्विघ्नता पूर्ण नहीं होते हैं, तो अपने योजना को आपको किसी से बताना नहीं है, किसी सगे संबंधी से नहीं बताना, प्रेमी से नहीं बताना। अगर आप बताते हैं तो उसमें उस काम को न बनने की हंड्रेड परसेंट चांस बनते हैं। इसलिए राहु का जो गोचर आपके राशि से अष्टम में है, तो आपने बिल्कुल भी अपनी योजनाओं को बताना नहीं जब तक योजनाएं पूरी ना होती हैं। और गुप्त शत्रुओं से चिंता परेशानी बनी रहेगी आपके मन के अंदर। आप सोचते रहेंगे इस व्यक्ति के कारण मेरे को ये हो गया, इस व्यक्ति ने मेरे ऊपर ये लगा दिया, ये इस व्यक्ति ने मेरे ऊपर तंत्र कर दिया, ये आपकी चिंताएं बनी रहेंगी। गुप्त शत्रु संबंधित चिंताएं बनी, कोर्ट कचहरी के मामले भी आपके ऊपर बन सकते हैं। बेवजह किसी से उलझे नहीं, आप अपने वाणी को कंट्रोल रखें। अगर आप अपने वाणी से किसी को अपशब्द नहीं बोलते हैं, उलझते नहीं हैं, तो कोर्ट कचहरी के मामले आपके रुक सकते हैं। लेकिन तब भी कोर्ट कचहरी के मामले कन्या राशि वालों कई जगह बनते हुए दिख रहे हैं। स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं भी रह, दिख रही हैं। विदेश से लाभ, कार्य क्षेत्र उन्नति, मान सम्मान मिलेगा। आपको कार्य क्षेत्र में मान सम्मान उन्नति मिलेगा, क्योंकि सूर्य का गोचर जो छठे भाव में वो सरकारी डिपार्टमेंट में नौकरियों में भी सम्मान दिलाने वाला होता है। और शुक्र का गोचर भी आपके लिए आधे महीने के बाद यानी तेरह तारीख के बाद आपकी कई स्थितियां सुधरती हुई दिख रही हैं। मंगल की स्थिति के कारण आपको लाभ मिलेगा, तो ये दिखती सुधरती हुई दिख रही है। विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय है, पढ़ाई पर मन लगाएं।
पेपर जो भी आप देंगे उसमें आपके बढ़िया नंबर आने की पूर्ण चांस बन रहे हैं। और माता पिता के लिए कन्या राशि वालों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है माता पिता को, क्योंकि विद्यार्थी को मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन आपने उनको खेल कूद इत्यादि जैसे लग्जरी लाइफ, जैसे फ़ोन इत्यादि देखते हैं बच्चे, घूमना पसंद करते हैं, थोड़ा इन आदतों पे आपने थोड़ा कंट्रोल करेंगे पेपरों के टाइम पे, तो उन पढ़ाई में वो अच्छे नंबर लाएंगे और संतान संबंधी आपको सुख प्राप्त होगा। ये बातें मैंने शोध के द्वारा आपके लिए बताई हैं। मेरी दृष्टि से ये जो महीना है 50% कन्या राशि वालों के, लेकिन तब भी उन्नति के योग बन रहे हैं। विघ्न बाधा तो आएंगी, लेकिन धीरे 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 आपकी समस्या आधा महीने के बाद दूर होती हुई दिखेंगी। आप उपाय कर लीजिए। आपने किन्नरों को दान देना है, हो सके तो, तो वस्त्र दे बुधवार के दिन, और गायों की सेवा करें, गणेश भगवान की सेवा करेंगे तो आपको लाभ मिलता हुआ दिखेगा। प्रिय दर्शकों, अगर आप अपने जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं, विश्लेषण करना कराना चाहते हैं, क्योंकि ये गोचर के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, कई बातें व्यक्ति के ऊपर घटित नहीं होती क्योंकि उसके ग्रह क्या कहते हैं बहुत स्ट्रांग अवस्था में रहते हैं, और कई लोगों के ग्रह बहुत ही वीक रहते हैं, इस कारण उनको वो चीज़ें नहीं मिल पाती। अगर आप अपनी जन्म पत्रिका का विश्लेषण कराना चाहते हैं, जो व्हाट्सअप नीचे नंबर चल रहा है उस पर आप अपॉइंटमेंट लें, फीस जमा करें। आप मेरे से फ़ोन पे भी बात कर सकते हैं और चैट के द्वारा भी आप बात कर सकते हैं। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।